दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न। आप भी प्रसन्न होंगे ऐसी आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। तो आइए आज कुछ नया सीखते हैं नए टॉपिक के साथ।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं रीतिकाल के महत्वपूर्ण प्रश्न-उत्तर। हमारे पास लगातार कमेंट्स आते हैं कि अकादमिक परीक्षाओं के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों की वीडियो भी आप बनाइए। तो उस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए हमने आदिकाल से संबंधित, भक्ति काल से संबंधित वीडियो बनाई है। अब रीतिकाल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों की वीडियो हम बना रहे हैं, तो आप इन्हें देखिए, आपके लिए लाभान्वित होगी। यदि आप किसी भी तरह की पीएससी की तैयारी कर रहे हैं या हिंदी साहित्य संबंधित जिस भी प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न आते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए उपयोगी है। यदि आप सेट, नेट, जेआरएफ या प्री पीएचडी एंट्रेंस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं हिंदी साहित्य में तो आपके लिए बहुत उपयोगी है वीडियो। <clears throat> तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आप देख रहे हैं hindi ki bindi चैनल। रीतिकाल के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक किन्हें माना है? अब ये ध्यान रखिएगा, रीतिकाल का प्रवर्तक कौन है ये बात अलग है, लेकिन रामचंद्र शुक्ल ने किन्हें माना है ये प्रश्न है, तो प्रश्न का उत्तर हो गया चिंतामणि। अगला प्रश्न है, धुरी तिन पायन की हा हा नेकु आनी दे, ये मार्मिक चरण किनके काव्य का अंश है? तो उत्तर है घनानंद। द्विजदेव का वास्तविक नाम था। प्रश्न है, द्विजदेव का वास्तविक नाम था राजा मानसिंह। एक बात आप ध्यान रखें, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तरों और प्रश्नों को गंभीरता के साथ कम से कम दो बार पढ़ें, उसको समझ लें। बहुत जल्दबाजी में टिक या सही या गलत का निशान न लगाएं, निर्धारित न करें, और हो सका तो पहले पेंसिल से लगाएं ताकि आप परिवर्तन कर सकें, तो आपके पास एक मौका हो। अगला प्रश्न है, कवित्त रत्नाकर के रचयिता हैं, यानी कि कौन है? उत्तर है सेनापति। अगला प्रश्न है, रामचंद्रिका के रचयिता कौन है? उत्तर है केशवदास। अगला प्रश्न है, डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार रीति निरूपण का आरंभिक ग्रंथ है। अब वही प्रश्न है, ये भी उसी तरह का।
डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार बताना है यहाँ पर कौन है रीति निरूपण का आरंभिक ग्रंथ, तो हित तरंगणी कृपाराम का। अगला प्रश्न है, सतसई परंपरा की पहली रचना कौन सी मानी जाती है? तो उत्तर है गाथा सप्तशती हाल। अगला प्रश्न है, रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहने वाले समीक्षक कौन हैं? सही उत्तर है इसका राम स्वरूप चतुर्वेदी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रीतिकालीन ग्रंथों को उनके रचयिताओं से सुमेलित कीजिए। पाणिनि चरित, चिंतामणि, सुजान चरित, लाल कवि, काव्य प्रकाश, मुबारक, छत्र प्रकाश, सूदन। तो इनका सही क्रम क्या होगा? तो सही उत्तर है ये जो सह वाला थ्री फोर वन टू, इसको आप मिला लीजिएगा। आनंदी लाल शर्मा द्वारा बिहारी सतसई पर लिखित फारसी टीका का क्या नाम है? आनंदी लाल शर्मा द्वारा बिहारी सतसई पर लिखित फारसी टीका का नाम जो है वो ये है फिरंगी सतसई। अगला प्रश्न है, बिहारी सतसई के प्रत्येक दोहे पर सवैये की रचना करने वाले कवि कौन हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र या कृष्ण कवि या कवि गिरधर या लालचंद्र? तो सही उत्तर है कृष्ण कवि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रीतिकालीन ग्रंथों को उनकी रचयिताओं से सुमेलित कीजिए। इधर रचनाकार लिखे हुए हैं, उधर रचनाएँ हैं, तो रचनाएँ पहले हम पढ़ते हैं। वीर सिंह देवचरित, कवि कुल कंठाभरण, वृत्त कौमुदी, रस प्रबोध। अब इनके आगे रचनाकार लिखे हुए रसलीन, मतीराम, कवि दूल्हे, केशवदास। आपको सही क्रम बताना है, यानी कि पहले का, दूसरे का क्या है, तीसरे का क्या है, चौथे का क्या है, इसका क्या आएगा। तो ए ब स द, <clears throat> तो इसमें द क्रम सही है, चार तीन दो एक। इसको यदि समझ में नहीं आ रहा तो समझ लीजिए, चार तीन दो एक का मतलब ये है कि वीर सिंह देव चरित्र के सामने जो है वो चार है, यानी केशवदास, कवि कुल कंठाभरण के सामने कवि दुल है, व्रत कौमुदी मतिराम, रस प्रबोध रस लीन, इस तरह से है। प्रश्न नंबर तेरहवा है, राधा कन्हाई को सुमरीन को बहानो है, रीतिकालीन कवियों की भक्तिहीनता के संदर्भ में उक्त समीक्षा करने वाले कवि कौन है?
चार ऑप्शन है, आचार्य शुक्ल, बाबू गुलाब राय, भिखारी दास या देव। सही उत्तर इनमें से चुनना है, सही उत्तर है भिखारी दास। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रीति ग्रंथों को रीतिबद्ध कवियों से सुमेलित कीजिए। कवि कुल कंठाभरण, गुरु गोविंद सिंह, छंदमाल, छंदमाला, मतीराम, ललित ललाम, केशवदास, सर्व सोलह प्रकाश, कवि दुल्ह। सही उत्तर इसका ब है, चार एक दो तीन। इसे आप सुमेलित कीजिए। अगला प्रश्न है, किस विद्वान ने केशवदास को भाषा का मिल्टन की संज्ञा दी? गणपति चंद्रगुप्त, मिश्र बंधु, पदम सिंह शर्मा या डॉक्टर नगेंद्र? सही उत्तर है मिश्र बंधु। अगला प्रश्न है, जायसी कृत अखरावट की तर्ज पर लिखा रामदास सहाय के ग्रंथ का क्या नाम है? तो सही उत्तर है ककहरा। अगला प्रश्न है, नायिका भेद की दृष्टि से सर्वप्रथम रीतिकालीन ग्रंथ है, यानी कि कौन सा है नायिका भेद की दृष्टि से सर्वप्रथम रीति ग्रंथ? तो है सुख सागर तरंग, यह पहला ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, छंद निरूपण ग्रंथों में प्राचीनतम रीतिकालीन ग्रंथ कौन सा है? व्रतकौमुदी, छंदसार, पिंगल शास्त्र या छंदमाला? तो सही उत्तर है छंदमाला। निम्नलिखित रीतिकालीन ग्रंथों की उनके रचयिताओं से मिलाइए, रचना कीजिए। सुधानिधि तोष, रतन हजारा, रसनिधि, द्रोण पर्व, कुलपति मिश्र, रामाश्वमेघ, चिंतामणि। तो सही उत्तर है एक दो तीन, इसके अकॉर्डिंग सही क्रम आएगा, यानी क में एक, ख में दो, ग में तीन, घ में चार, ये ऊपर लिखा हुआ जिस तरह से। बीसवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रीति ग्रंथ मतीराम का नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है बताना है। रसराज, अलंकार पंचाशिका, वृत्त कौमुदी, ये मतीराम के ग्रंथ है और वृत्त विचार नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी कृति गुरु गोविंद सिंह रचित नहीं है? तो कवित्त प्रकाश नहीं है, बाकी सर्व सोलह प्रकाश, सुनीति प्रकाश और चंडी चरित उन्हीं के द्वारा रचित है। अगला प्रश्न है, सुजान रहित प्रबंध, सुजान विलास, सुजान चरित के रचयिता क्रमशः कौन है? देव घनानंद ग्वाल, सूदन देव घनानंद, सोमनाथ घनानंद सूदन या घनानंद सोमनाथ सूदन? तो सही उत्तर है the Ghananand Somnath Sujan Sudan. कविराज शिरोमणि उपाधि प्राप्त कवि हैं, इनमें से कौन है? भूषण, सूदन, पद्माकर या द्विजदेव? तो सही उत्तर है पद्माकर। अगला प्रश्न है, छल को चौंतीसवां संचारी भाव मानने वाले रीतिबद्ध कवि कौन से हैं? इनमें से देव। केशवदास, चिंतामणि और मतीराम ने नहीं माना है, देव ने माना है। रसलीन का वास्तविक नाम क्या है? सैयद अशरफ, महेश दत्त, सैयद गुलाम नबी या बलिद? तो सही नाम है सैयद गुलाम नबी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रीतिकालीन कृतियों को उनके कृतिकारों से सुमेलित कीजिए। रसिक मोहन रघुनाथ बंदीजन, तुलसी भूषण रसरूप, रसदर्पण सेवादास, व्रत विचार सुखदेव मिश्र। सही सुमेलित है द, यानी कि क में एक, ख में दो, ग में तीन और घ में चार। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रीतिकाल का अंतिम श्रृंगारी कवि कौन है? ग्वाल कवि, पद्माकर, घनानंद या द्विजदेव? तो सही उत्तर है द्विजदेव। अट्ठाईसवां प्रश्न है, बिहारी पर समीक्षात्मक कृति कविवर बिहारी लाल के लेखक कौन है? कृष्ण कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र, राधा कृष्ण दास या महावीर प्रसाद द्विवेदी? सही उत्तर है राधा कृष्ण दास। अगला प्रश्न है, रीतिकालीन लक्षण ग्रंथकारों का अंतिम कवि निर्धारित है, यानी किसे माना गया है? द्विजदेव, ग्वाल कवि, ठाकुर, पद्माकर। तो सही उत्तर है पद्माकर। अगला प्रश्न है, लोघन कवित्त कीबो खेल करी जान्यो है, समीक्षात्मक उक्ति के लेखक कौन है? तो मतीराम, भिखारीदास, ठाकुर, चिंतामणि। सही उत्तर है ठाकुर। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। <clears throat> हमने जैसा कि पूर्व में बताया, ये वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए ज़्यादा लाभान्वित है जो कि सेट, नेट, जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं हिंदी साहित्य के अंतर्गत, जो प्री पीएचडी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं हिंदी साहित्य के अंतर्गत, या जो किसी भी प्रकार की पीएससी के लिए हिंदी लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं या सेकंड और थर्ड ग्रेड हिंदी लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं किसी भी राज्य से संबंधित, तो उनके लिए बहुत उपयोगी है। बाकी अन्य विद्यार्थी भी इसको देखें तो लाभ मिल सकता है, नुकसान कुछ भी नहीं है। वीडियो ही संपन्न होती है। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाभान्वित होगी, और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और hindi ki bindi चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी दबा लें, ऑल नोटिफिकेशन दबा लें। इसी प्रकार की वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। यदि आपके मन में कोई सवाल, कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न हो इस वीडियो को लेकर के या किसी अन्य हिंदी साहित्य के, हिंदी भाषा, हिंदी व्याकरण के टॉपिक को लेकर के, तो कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से हमें सूचित कीजिएगा, बताइएगा, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।